आज हम लोग क्लास इलेवेंथ के फिजिक्स का एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, दैट इज ग्रेविटेशन। अब इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है? इसमें हमें यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ना है, जो न्यूटन ने दिया था कि दो बॉडीज एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं अपने मास की वजह से, उसका क्या फॉर्मूला है, उसका क्या इफेक्ट है, ठीक है। फिर हमें ग्रेविटेशनल फील्ड पोटेंशियल के बारे में पढ़ना है, फिर हमें motion of planets and satellites के बारे में पढ़ना है। तो सब कुछ ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो सिर्फ यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पे बेस्ड है। अब ये चैप्टर का क्या है कि जेई में इस चैप्टर से रिसेंट कुछ ईयर्स में रेगुलर क्वेश्चंस आने लगे हैं। पहले क्या था कि जब सब्जेक्टिव हुआ करता था तो इस चैप्टर से जनरली सवाल नहीं आते थे, लेकिन अब ऑब्जेक्टिव होने के बाद और चूंकि ये चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैट से काफ़ी मिलता जुलता है तो इस चैप्टर से लगभग हर साल एक सवाल आपका जेईई मेन में आता ही आता है और एक एडवांस में भी आता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और हम लोग सबसे पहले इसमें स्टार्ट करेंगे Newton's law of gravitation से, Newton's universal law of gravitation. ये क्या है? देखिए, ऐसी कहावत है, लोग ऐसा मानते हैं कि जब न्यूटन कभी किसी सेब के पेड़ के नीचे लेटा हुआ था तो अचानक जो है सेब टूटकर उसके ऊपर गिरा। अब उसके बाद न्यूटन सोच में पड़ गया कि सेब आखिर नीचे ही क्यों गिरा, पेड़ से टूटने के बाद क्यों नहीं सेब वहीं रहा या ऊपर चला गया होता। फिर वहां से उसने इमेजिन किया कि शायद अर्थ ने सेब को अट्रैक्ट किया है, ठीक है। अब अर्थ और सेब के बीच में ये अट्रैक्टिव फोर्स कहाँ से आ गया? तो वहां से उसने कॉन्सेप्ट निकाला होगा कि ये शायद एक दूसरे को अपने मास की वजह से अट्रैक्ट कर रहे हैं, और अगर मास की वजह से अट्रैक्ट कर रहे हैं तो मास तो दुनिया में हर बॉडी के पास है, इसका मतलब अर्थ और सन के बीच में भी अट्रैक्शन होना चाहिए, अर्थ और मून के बीच में भी अट्रैक्शन होना चाहिए। तो काफ़ी स्टडी करने के बाद उसने अर्थ का मोशन स्टडी किया सन के अबाउट, मून का मोशन स्टडी किया अर्थ के अबाउट, कि कैसे मून अर्थ के गोल गोल चक्कर लगा रहा है, क्यों चक्कर लगा रहा है, क्यों नहीं मून अर्थ से दूर चला जाता है।
इन सब चीज़ों को स्टडी करने के बाद उसने एक यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दिया। अब ये लॉ क्या है? ये सिंपल सा लॉ है कि अगर आपके पास दो बॉडीज हैं, सपोज एक का मास m2 है और एक का मास m1 है और इनका सेपरेशन r है, तो Newton's Law ये कहता है due to their masses these two bodies attract each other, और इन पे जो फोर्स लगता है वो directly proportional to product of mass होता है and inversely proportional to R square होता है। That means जितना ज़्यादा मास होगा ये दोनों बॉडी एक दूसरे को उतनी ज़्यादा फोर्स से अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। और अगर ये सेपरेशन ज़्यादा हुआ, आर ज़्यादा हुआ, तो ये फोर्स और कम हो जाता है। अब इस लॉ को हम लोग इक्वल टू में लिखते हैं G M one M two upon R square. Now what is G? G is called gravitational constant. Gravitational constant. ये एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू होती है 6.67 into ten to the power minus eleven और यूनिट होगा फोर्स का न्यूटन है, ये आर स्क्वायर इधर गया तो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर ये KG into KG KG square, ठीक है। तो ये लॉ दिया न्यूटन ने ना। अब ये जो फोर्स है इसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या हैं? सबसे पहले तो क्या है, पॉइंट नंबर वन, कि ये फोर्स जो है वो अट्रैक्टिव होता है। मतलब कभी भी दो बॉडीज एक दूसरे पर मास की वजह से रिपल्सिव फोर्स नहीं लगाते, they always attract each other. दूसरा, ये काफ़ी वीक फोर्स होता है जो हमें डे टू डे लाइफ में फील नहीं कर पाते हम लोग। जैसे अगर दो बॉडीज का मास अगर वन के जी भी हो और अगर आप उसको वन मीटर की दूरी पे भी रख दे तो फोर्स आएगा करीब इतना न्यूटन। अब ये इतना छोटा फोर्स है कि हम इसे फील नहीं कर पाते, लेकिन अगर वही बॉडीज का मास बहुत ज़्यादा हो, जैसे अर्थ का मास, मून का मास, तो उनके बीच में फोर्स अच्छा खासा आता है, ठीक है। तो ये इतना वीक फोर्स है कि यहाँ पे कोई भी दो बॉडी जो है अट्रैक्ट कर रही है तो फील नहीं हो रहा है, लेकिन अर्थ और सन के बीच में, अर्थ और मून के बीच में ये फोर्स काफ़ी ज़्यादा लार्ज होगा। दूसरा, ये फोर्स कंजर्वेटिव नेचर का है। कंजर्वेटिव का मतलब क्या है कि इसका जो वर्क डन होगा इस फोर्स का, वो पाथ से इंडिपेंडेंट होगा। फर्ज करो m1 यही है और हमने m2 को यहाँ से मूव करके यहाँ ले आके रख दिया, तो इसमें ये जो वर्क डन होगा वो इस पाथ पे नहीं डिपेंड करेगा, चाहे m2 ऐसे आए, चाहे ऐसे आए, चाहे ऐसे आए।
दूसरा, कंजर्वेटिव फोर्स की और भी प्रॉपर्टीज होती हैं कि इनका वर्क डन राउंड ट्रिप में जीरो होता है। अगर एम टू को हम घुमा फिरा के वापस यहाँ ले आए तो इस प्रोसेस में work done by gravitational field जो होगा या फोर्स जो होगा वो जीरो होगा, ठीक है। तीसरा, ये लॉन्ग रेंज का फोर्स है। What is long range force? Long range force का मतलब ये है कि अगर आपसे कहा जाए कि दो बॉडीज के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स कब जीरो होगा, तो ध्यान से देखिए, अगर दो बॉडीज के पास मास है तो आर जब इन्फिनिटी होगा, आर टेंड्स टू इन्फिनिटी, तब जाके फोर्स जीरो होगा। That means bodies काफ़ी दूर भी रहती हैं तो भी एक दूसरे को ये अट्रैक्ट करती हैं अपने मास की वजह से। अब ये सारी प्रॉपर्टीज आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से मिलती जुलती हैं, जो हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ते हैं कूलम्बिक फोर्स, उससे। बस डिफरेंस ये है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो दो चार्ज के बीच होता है वो अट्रैक्टिव भी होता है, रिपल्सिव भी होता है। उसका फॉर्मूला होता है K Q one Q two by R square, मिलता जुलता होता है, ठीक है। अच्छा, फोर्थ पॉइंट ये है कि हमने ये जो फॉर्मूला लिखा है, ये फॉर्मूला आप किसी भी दो बॉडी पे नहीं लगा सकते हैं। जो ये फॉर्मूला है, this is only applicable to point masses, applicable to point masses या पार्टिकल कह सकते हैं। दूसरा, यूनिफॉर्म स्फेयर्स पे भी लगा सकते हैं। यूनिफॉर्म स्फेयर्स का मतलब hollow sphere, solid sphere, shell सब चलेगा। क्यों? क्योंकि अगर स्फेयर यूनिफॉर्म है तो हम उसका सारा मास मान सकते हैं कि सेंटर पे कंसंट्रेटेड है, तो we can treat them as two particles. ठीक है, तो ये फोर्स की प्रॉपर्टी हो गई। अब इस पे हमें न्यूमेरिकल करना है, ठीक है। अच्छा, फोर्स को अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना हुआ तो कैसे लिखेंगे, तो ये भी देख लीजिए, बहुत सिंपल है। मान लीजिए एक हमने बॉडी कैपिटल एम लिया, ये स्मॉल एम लिया। अब इधर का पोजीशन वेक्टर स्मॉल एम का आर है और हमें इस पे फोर्स लिखाना है, force on small m due to capital M. तो इस फोर्स को पहले हम लिखेंगे G capital M small m upon R square magnitude. और देखिए आर वेक्टर बाहर की तरफ है, ठीक है, और फोर्स अंदर की तरफ है, तो माइनस आर कैप लिखना होगा, तो बाहर लगा देंगे माइनस और यहाँ लगा देंगे R cap. R cap is the unit vector. इसको हम vector R upon magnitude of R भी लिख सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, सपोज हमारे पास ये एक स्फेयर है और ये एक दूसरा आइडेंटिकल स्फेयर है, इसका रेडियस are है, इसका भी रेडियस are है और दोनों के मास भी सेम है। अगर हमसे कहा जाए कि दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो क्या इनके बीच में फोर्स जीरो है या इन्फिनिटी है? तो देखिए, इन दोनों के बीच में फोर्स निकालने के लिए आपको दोनों के सेंटर का बीच का डिस्टेंस देखना होगा। आप मान सकते हैं कि सरफेस अगर यूनिफॉर्म है, पूरा मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ये पूरा का पूरा मास सेंटर पे कंसंट्रेटेड है, ये पूरा मास इसके सेंटर पे कंसंट्रेटेड है। तो this is a two particle system और इनके बीच का जो फोर्स होगा उसे हम लिख सकते हैं G M square upon two R का whole square. So this is G M square upon four R square. अब देखिए, दो पार्टिकल हैं, वो एक दूसरे के ऊपर अट्रैक्टिव ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहे हैं, जिसके वजह से ये सर्कल में घूम रहे हैं, ठीक है, आर रेडियस के सर्कल में घूम रहे हैं, ऐसे दोनों घूम रहे हैं। तो पूछा गया है कि इनका स्पीड क्या होगा, इन दोनों की स्पीड क्या होगी, तो ये स्पीड कैसे निकालेंगे। अब देखिए, सर्कल में घूमने के लिए we need centripetal force. Apart from gravitational force, no other force is acting on this system. तो अगर इस बॉडी की बात करें तो इस पर जो अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा होगा वो इसके वजह से लग रहा होगा, इस पे भी इसके वजह से लग रहा होगा, और तो कोई फोर्स है नहीं। और यही फोर्स इसका अगर ये घूम रहा है तो मान लेते हैं इसकी स्पीड v है तो इसकी भी स्पीड सेम होगी, तो यही force M V square by R के बराबर होगा, M V square by radius, और रेडियस इसका कितना है सर्कल का आर। फोर्स हो जाएगा G M square upon two R का whole square, that is four R square, that is equal to M V square upon R. अब क्या करेंगे कि अब इसको जो है कैंसिल कर देंगे, तो ये हो गया एम भी कैंसिल हो जाएगा, एंड यहाँ से हमें मिल जाएगा v is equal to G M upon four R, under root G M upon four R. तो this is the final answer.
अब देखिए, मान लीजिए कि तीन पार्टिकल्स हैं और ये तीनों जो हैं वो इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पे रखे हुए हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल ये हो गया, तीनों का मास जो है वो m है, तीनों एक दूसरे पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहे होंगे। हमें पूछा गया है कि net force acting on any particle, तीनों में से किसी एक पार्टिकल पर नेट फोर्स क्या होगा। Let us choose this particle. Now ये बॉडी इसको अपनी तरफ ऐसे खींचेगा, साथ में ये भी अपनी तरफ ऐसे खींचेगा, ठीक है। अगर ये फोर्स F1 है तो ये भी F1 होगा, क्योंकि L और देखिए मास दोनों तरफ सेम है। अब ये एंगल 60 डिग्री होता है तो इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो इधर आएगा, क्योंकि जब रिजॉल्व करोगे तो इसका ये जो कंपोनेंट होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कैंसिल हो जाएगा और ये जो वर्टिकल डायरेक्शन में आपको दिख रहा है ये ऐड हो जाएगा। ये जो एंगल है बीच का, ये टोटल कितना था यहाँ पे 60, तो ये जो एंगल होगा यहाँ और यहाँ, this angle will be 30 degree. तो हम यहाँ पर अगर नेट फोर्स लिखना चाहते हैं तो we can write two F one cos thirty, ठीक है। नाउ एफ वन की वैल्यू अगर इनसे लिखा लें तो ये हो गया two G M square upon L square और कॉस थर्टी कितना हो गया रूट थ्री बाई टू, ठीक है। So finally we have G M square root three upon L square, और ये किधर है तो अलोंग हम लिख सकते हैं एंगल बाइसेक्टर, ठीक है, अलोंग एंगल बाइसेक्टर बीच में आएगा। इसी तरह से इस पे भी फोर्स निकालेंगे तो सेम आएगा, अलोंग एंगल बाइसेक्टर इस पे भी सेम आएगा। ये तीनों फोर्स जो हैं वो सेंट्रॉइड की तरफ पॉइंट करेंगे।